दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आईटीआर रिफंड के लिए जो बैंक अकाउंट हमने ऐड कर रखा है वो बैंक अकाउंट क्या Nominate For Refund के लिए जो है Validate है या फिर जो है नहीं है। आईटीआर हमने फाइल कर दिया, आईटीआर का कंप्लीट प्रोसेसिंग भी हो गया, फिर भी हमारे जो है बैंक अकाउंट में जो रिफंड हमारा बन रहा है वो क्रेडिट नहीं हो पाता है। तो इसका दोस्तों यही रीजन है कि हमने जो इसमें बैंक अकाउंट ऐड कर रखा है वो Nominate For Refund के लिए Validate नहीं है और इस कारण हमारा जो है रिफंड जो है क्रेडिट नहीं हो पाता है। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा कि किस तरह से आप भी अपने जो है बैंक अकाउंट को चेक कर सकते हो कि Nominate For Refund के लिए आपका बैंक अकाउंट Validate है या फिर जो है नहीं है। तो इसको चेक करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले जो इनकम टैक्स की वेबसाइट है आपको वेबसाइट को ओपन करना है और ओपन करने के बाद उसमें आपकी जो यूजर आईडी और पासवर्ड आपने जो क्रिएट कर रखा है वो डाल के और सबसे पहले उसके जो है पोर्टल में लॉगिन हो जाना है। तो इसके लिए आपको जो है I T R E filing search में अपना टाइप कर लेना है और जैसे ही आप टाइप करोगे इस तरह का पेज आ जाएगा। इसमें जो सबसे पहला लिंक दिया हुआ है, पेज को थोड़ा सा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करके और सब सबसे जो पहला लिंक दिया हुआ है e filing home page income tax department government of India, जो पहला लिंक दिया हुआ है पहले ही लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप पहले लिंक के ऊपर क्लिक करोगे पेज थोड़ा सा लोडिंग होने में टाइम लगेगा और इस तरह का पेज खुल के आपके सामने शो हो जाएगा। इसमें इंटर your user ID, यानी आपने इसमें जो भी यूजर आईडी आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड या अदर यूजर आईडी जो आपने सेट कर रखी है वो यूजर आईडी आपको डालना है और डालने के बाद इसको जो है कंटिन्यू कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू करोगे इस तरह का पेज आ जाएगा। यहाँ पर जो एक चेक बॉक्स बना, बना हुआ है इस चेक बॉक्स के ऊपर आपको क्लिक करना है और नीचे जो पासवर्ड यानी आपने जो इसका Income Tax Portal का जो आपने जो पासवर्ड सेट कर रखा है वो पासवर्ड डाल के कंटिन्यू कर देना है। किसी कारणवश मान लो कि आपको पासवर्ड याद नहीं है, आप या पासवर्ड भूल गए या आप पासवर्ड डाल रहे हो वो रॉन्ग पासवर्ड बता रहा है, तो उस कंडीशन में क्या करना है आपको कि जो फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन दिया हुआ है इसके ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद कुछ स्टेप्स हमारे को फॉलो करना है और हम जो है उसके द्वारा इजीली अपना न्यू पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। तो अगर आप भूल गए हो पासवर्ड तो आपको घबराने की जरूरत नहीं, फॉरगेट पासवर्ड के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके और नया पासवर्ड जनरेट कर लेना। पासवर्ड डालने के बाद इसको जो है आपको कंटिन्यू कर देना है। जैसे मैं कंटिन्यू करूंगा इस तरह का पेज आ जाएगा, welcome back आपका नाम शो कर देगा। इसके बाद में यहाँ पर आपका जो है PAN card number, Aadhaar card number, mobile number और जो ईमेल है वो पूरा का पूरा डिटेल जो है आपका शो कर देगा। तो आपको ये भी एक बार जो है कंफर्म करके चेक कर लेना है कि यहाँ पर जो जो शो कर रहा है वो करेक्ट इन्फॉर्मेशन है या फिर नहीं है। इसके बाद में इसे ऑप्शन दिया हुआ है कॉन्टैक्ट डिटेल्स का, तो कॉन्टैक्ट डिटेल्स के सामने जो अपडेट का ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक करके और आपको जो भी कोई चीज़ इसमें अपडेट करनी है या ऐड करनी है या कुछ चीज़ मान लो आपका कोई मोबाइल नंबर हो गया या ईमेल है वो दूसरा आपको ऐड करना है या पहले वाले को रिमूव करना है, तो वो भी आप जो है इसके ऊपर अपडेट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके और इजीली इसको जो है चेंजमेंट कर सकते हो। इसके नीचे ही ऑप्शन दिया हुआ है सिक्योर अकाउंट का, तो आप चाहो तो अपने अकाउंट को जो है सिक्योर अकाउंट के क्लिक करके वो भी कर सकते हो। अभी मैं जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स का ऑप्शन है उसमें क्लिक करके और जो है एक बारी मेरी जो है डिटेल्स चेक कर लेता हूं। तो जैसे ही आप क्लिक करोगे, क्लिक करते ही जो है आपका नाम शो कर देगा, आपका मोबाइल नंबर, आपका जो है आपने जितने मोबाइल नंबर इसमें ऐड कर रखे होंगे आपका हो गया, या आप में से घर वालों का किसी और का ऐड कर रखा होगा, या फिर आपने इसमें ईमेल या अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो भी आपने इसमें ऐड कर रखी, पूरा का पूरा इसी पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करके और आप जो है इजीली इसमें चेक कर सकते हो। अभी इसी में एक ऑप्शन दिया हुआ है बैंक माई बैंक अकाउंट, तो माई बैंक अकाउंट के ऑप्शन के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करोगे, क्लिक करते ही आप देख सकते हो कि यहाँ पर सबसे टॉप में आपका बैंक का अकाउंट नंबर शो कर देगा, आपका कौन सा बैंक है और ब्रांच कहाँ है। अभी आप यहाँ पर देख सकते हो जैसे मेरे वाले बैंक की कंडीशन में Validate For EVC इनेबल्ड और सेकेंड इलीगल फॉर रिफंड, तो ये दो ऑप्शन दिए हुए हैं। तो दोस्तों ऐसा ही ऑप्शन आप में भी शो करना चाहिए और नीचे Nominate For Refund blue tick भी शो कर रहा, तो इस तरह का ऑप्शन जो है आप में शो करना चाहिए। अभी यहाँ पर राउंड सर्किल के ऊपर क्लिक करके और आप जो है आपका जो है बैंक डिटेल देखना चाहते हो तो वो भी, इसको अगर आप डिसेबल करना चाहते हो डिसेबल भी कर सकते हो, रीवैलिडेट भी कर सकते हो। इस बैंक अकाउंट को अगर आप रिमूव करना चाहते हो, यहाँ से हटाना चाहते हो तो उसको जो है इजीली आप जो है रिमूव भी कर सकते हो। तो तो दोस्तों इस तरह से आप जो है पहले अपने बैंक अकाउंट को ज़रूर चेक करें। फिर भी आपको किसी भी प्रकार की कोई भी क्यूरी हो, कुछ नहीं समझ में आ रहा हो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मेरे से जितना हो सकेगा पूरी हेल्प करूंगा। धन्यवाद, thank you.